जब से तुम्ही सन लागली, जब से तुम्ही सन लागली, जब से तुम्ही सन लागली, प्रीतन वेलरी, प्रीतन वेलरी, प्यारे बालमा मोरा, जब से तुम्ही सन लागली, जब से। जो नैन देखो है, जो नैन देखो है, कनन पर है, चर्चा करे सब सहेलरिया, जब से तुम्ही सन लागली, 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 जब से तुम्ही सन तुम्ही सन लागली, जब से तुम्ही सन तुम्ही सन लागली, जब से तुम्ही सन लागली, जब से तुम्ही सन लागली, प्रीतन वेलरी, जब से तुम्ही सन लागली, जब से तुम्ही सन लागली, प्रीतन वेलरी, जब से तुम्ही सन लागली, जब से लागली प्रीत, जब से तुम्ही सन लागली, जब से आ जब से आ आ आ जब से तुम्ही सन लागली जब से।
नमस्कार, रागगीरी वीकेंड इंटरव्यू सीरीज में आप सभी का स्वागत है और आज हमारे साथ बेहद खास मेहमान हैं डॉक्टर rewa natu जी। खास किस लिहाज से, इसकी वही कई वजहें हैं। एक तो संगीत का जो संस्कार है वो, दूसरा अपनी खुद की साधना, तीसरा कई गुरुओं से मिला स्नेह और शिक्षा, और चौथा खुद की अपनी संगीत की शैक्षणिक जो पाठ्यक्रम से जुड़ी जो चीजें होती हैं उसको लेकर इनका काम। इन सारे विषयों पर सिलसिलेवार तरीके से बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले rewa जी बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार।
तो जैसा मैंने कहा कि आपकी तो आ, मतलब व्यक्तित्व में इतने सारे खास आयाम हैं कि उस पर एक एक करके ही बात करनी चाहिए। तो पहला तो जो संस्कार मिले बचपन में, और खासतौर पर पिताजी का एक देश के जाने माने तबला वादकों में शुमार रहना, उससे जो संगीत के संस्कार आए वो बहुत खास रहे होंगे, क्योंकि उसके लिए कहीं बाहर नहीं जाना था, वो बिल्कुल घर में आपको, घर की दीवारों तक में आपको बहुत प्यार से और बहुत आसानी से उपलब्ध हुआ।
हम्म। हाँ, अ, सही बात है। मैं आप अ, खुद को अ, इसी वजह से बहुत भाग्यशाली मानती हूँ अ, हर वक्त, क्योंकि अ, तबला तो हर वक्त मैं अ, सुनती आ रही हूँ बचपन से। और अ, मेरे पिताजी सब गायकों के साथ अ, बजाते थे, जे, जैसे अ, मालिनी ताई हुई, वीणा अ, ताई सहस्त्रबुद्धे जी हुए, भीमसेन जोशी जी हुए, श्रुति सडोलीकर और अम, कई सारे विश्वमोहन भट्ट जी, अ, ऐसे कई मान्यवर लोगों को, विदुषी अ, लोगों के साथ उन्होंने बजाया। और वो मुझे लेके जाते थे हर वक्त अ, सुनने के लिए, अ, क- वो कार्यक्रम सुनाने के लिए, ये क्या होता है, वो ग्रीन रूम में कैसे आते हैं, कैसे बैठते हैं, सब मुझे बहुत अच्छा लगता था बचपन में। तो इसलिए मैं खुद को बहुत भाग्यशाली मान चुकी हूँ, मानती हूँ।
और अगर rewa आप अपने पिताजी के भी पहले अगर हम जाएं थोड़ा सा और आपके आपके परिवार की संगीत परंपरा को समझना चाहें तो क्या उससे पहले भी संगीत था परिवार में?
हाँ, अ, मेरे पिताजी के मेरे दादाजी अ, थे, वो भी tabla artist थे। और अ, मेरे पिताजी के अ, चाचा जी अ, बहुत अच्छे, अ, महाराष्ट्र में जो कीर्तनकार होते हैं, कीर्तनकार बोलते हैं उसे, वो फेमस कीर्तनकार थे पूना के। और अ, अ, लता मंगेशकर जी ने उनका कीर्तन अ, अपने घर में किया था। और अ, वो आप अ, आ, उनको बाल गंधर्व जी का बहुत आशीर्वाद मिला है, मेरे अ, पिताजी के अंकल को। तो अ, ऐसी ये परंपरा ही रही है, और तबला और संगीत और कुछ नहीं, ऐसा ही है।
तो आपके लिए तो बचपन बड़ा खास रहा होगा, क्योंकि जिन लोगों का आपने नाम बताया, मालिनी ताई से लेके और विश्व मोहन भट्ट अ, जैसे दिग्गज कलाकार जिनके अ, नाम में पूरी दुनिया सम्मान से खड़ी होती है, वो बचपन में घर आते रहे होंगे, बातचीत करते रहे होंगे।
हम्म। हाँ
और आपको निश्चित तौर पर आप जब शुरुआती संगीत सफर शुरू हुआ होगा तो कई बार सुनाना भी पड़ता होगा, चलो अच्छा बेटा जरा राग यमन सुना दो, या राग भीम पलासी सुना दो, या राग मुल्तानी सुना दो, या जो जो जी जी।
हाँ हाँ हाँ, वो तो होता रहता था। प- लेकिन क्या होता था, बचपन में इतना कुछ इम्पोर्टेंस नहीं था इसका कि क्यों बोल रहे हैं, सिर्फ रियाज करो रियाज करो, क्या बोल रहे हैं वो, गुस्सा, कई बार गुस्सा आ जाता था मुझे, ये ये तान हंड्रेड बार गानी चाहिए, आपने तानपुरा अच्छा नहीं लगाया, इसे बहुत, मुझे बहुत अ, पिताजी पर गुस्सा आता था। लेकिन अब भी समझ में आ रहा है कि क्यों वो गुस्सा कर रहे थे, वो सही था, बिल्कुल सही था। और वो बता ऐसे बताते थे, चलो अब तानपुरा लगा के ये आप बोल रहे हैं वैसा ही बोल रहे थे। एक बार यशवंत बुआ जोशी जी हमारे घर आए थे, वो Gwalior Gharana के पुराने बहुत बुजुर्ग गायक थे। और अ, उन्होंने मुझे बोला, क्या सीख रही हो, क्या क्या रियाज कर रही हो, बताओ, दिख- अ, गा के सुना दो मुझे। तो मुझे लगा कि ये मैं इनको क्यों सुनाऊं, <laughs> मैं क्या रियाज करूं, इनको क्यों बोलता हूँ वगैरह वगैरह ऐसा। लेकिन वो उस समय मैं छोटी थी और कुछ समझ में नहीं आ रहा था। पिताजी ने बोला नहीं, उन्होंने बोला है ना तो बैठ के करना चाहिए, और कुछ मत बताना और कुछ मत कहना, ऐसा होता है।
तो वैसे तो अ, मतलब बेटियाँ जो हैं वो वैसे भी नॉर्मल भी पिता के अ, ज्यादा करीब होती हैं, उनके दिल के ज्यादा करीब होती हैं, तो डांट वांट कम पड़ती है, लेकिन आपको तो मतलब फिर लगता है डांट पड़ी है इस बारे में।
बहुत बहुत डांट खाई है मैंने। एक बार तो अ, रियाज नहीं, एक बार ऐसे ही गुस्से में मैंने रियाज नहीं किया था, तो मैं अ, मुझे पिताजी ने एक बार धूप में खड़ा कर दिया था। <laughs> यही खड़ी रहना और बाद में फिर से मत कहना कि मैंने रियाज नहीं किया है। बिल्कुल। ऐ- ऐसे पिताजी कम और गुरु जैसे ज्यादा थे, अ, ज्यादा है मेरे लिए मेरे पिताजी। <laughs> अभी अभी भी वो सुनाते हैं मुझे, ये ता ये अच्छा नहीं आया, इसको रियाज करो, ये पच्चीस बार गाओ, ये पचास बार गाओ, ये बंदिश ठीक नहीं आई।
मुझे कई
वो अ, और अभी तो मैं कुछ नहीं बोल सकती, और मुझे उनका महत्व बहुत ही, अभी तो मालूम ही पड़ गया है। ठीक है, आप बोल रहे हैं ना, सही बोल रहे हैं, आप जैसा कहेंगे वैसा ही मैं करूंगी। <laughs>
बिल्कुल। और आ, हमारे यहाँ बनारस के बहुत विश्वविख्यात कलाकार हैं छन्नूलाल मिश्रा जी, आप जानती ही होंगी।
हाँ हाँ।
उनके पुत्र हैं राम कुमार जी, वो तबला बजाते हैं। तो मैं जब इस सीरीज के लिए उनका इंटरव्यू कर रहा था तो कहने लगे कि कई बार तो पिताजी जो है वो छड़ी से पिटाई भी करते थे और उस वक्त बहुत गुस्सा आता था, लेकिन अब कई बार लगता है कि अगर उस वक्त दो चार छड़ी और खा गए होते तो और अच्छा सीख लिए होते। <laughs>
ये, ये यही बात है, सही बात है। <laughs>
आप आप फिर बचपन में मतलब खेलने कूदने का समय मिलता था या बस स्ट्रिक्ट था कि स्कूल जाना है, लौट के आना है और पच्चीस बार ये राग और पचास बार ये ताल?
थोड़ा बहुत तो यही था, क्योंकि वो tabla artist थे, उनको गिनती और ये ताल वो ताल, ये मात्रा वो मात्रा। मेरी जो भी सहेलियां आती थी गान अ, मुझे सहेलियां भी सब संगीत की में ही थी। और उनको अ, उनका अ, सब वर्ल्ड तो संगीत ही है अभी भी। वो अभी सेवेंटी फाइव इयर्स के हैं, लेकिन उनका अभी भी वर्ल्ड सिर्फ संगीत और संगीत है। मैंने कहा ना, म- मेरा अ, वो मायका कम और गुरु <laughs> गुरुकुल जाता है वो। तो अ, ऐसा भी होता था, अ, कोई अ, सहेली आई, चलो झपताल दिखाओ, हाथ से दिखाओ, ऐसा करके करके तो कोई अ, आना ही बंद हो गया है सहेली का। तो अ, ऐसे ऐसा भी हुआ है। हर टेस्ट के ज, टेस्ट को जाने के जाने से पहले स्कूल में नहीं, पहले तास भर रियाज करो, एक घंटा रियाज करो और बाद में स्कूल चली जाना। मेरी दसवीं कक्षा के बोर्ड के अ, पहले बोर्ड से के टेस्ट होते हैं ना, तो वो पढ़ाई वगैरह होती रहेगी। अभी तुम आठ दस बजे है टेस्ट, तो सात से आठ तक रियाज करोगी और बाद में तुम्हारा क्या है वो सब करना। ऐसा ही हुआ है।
हम लोग इलाहाबाद में बहुत छोटे छोटे थे rewa जी, इलाहाबाद से मेरा ताल्लुक है, वहीं का मैं रहने वाला हूँ। तो अ, होली होली के समय पे क्या होता था कि एक हफ्ते तक अड़ोस पड़ोस के घरों में हम लोग जाया करते थे और पापा मम्मी साथ लेके जाते थे।
अच्छा।
तो उसमें हमारी जो हमारा जो मोहल्ला था जहां हम रहते थे उसमें यूनिवर्सिटी के बहुत सारे प्रोफेसर्स रहते थे। अब आप किसी के घर गए तो उसने पता चला फिजिक्स का कोई सवाल पूछ लिया, किसी के घर गए उसने मैथ्स का कुछ पूछ लिया, और पूछने का मतलब फिर वहां डांट ही खानी पड़ती थी। तो मैंने तो बाद में तय कर लिया कि मैं कहीं जाऊंगा ही नहीं। तो पापा जब मुझसे कहते बेटा आज शाम को फला अंकल के यहाँ चलेंगे, हाँ पापा चलेंगे ना, लेकिन शाम को मैं ऐसा गायब होता था घर से कि फिर पकड़ में ना आऊं, ताकि <laughs> ताकि कम से कम सार्वजनिक जो डांट पड़ती है उससे बच सकूं, वरना होता यही था कि डांट खानी ही पड़ती थी। खैर, ये कैसे तय हुआ?
हम्म।
मतलब पिताजी का तबला बजाना, उनके, उनके संस्कार, उनके डिसिप्लिन की बात तो समझ में आ गई, लेकिन आप गायकी में जाएंगी, इसके पीछे क्या ये वजह थी कि महिलाएं तबला वादन में उतना उस तरह से नहीं है, क्या ये वजह थी?
हम्म।
और स्वतः आपने गायन की तरफ ही अपना, आपका खिंचाव गायन की तरफ था?
नहीं, ऐ- ऐसी बात हुई कि पहले मैं अ, मुझे डांस बहुत अच्छा लग रहा था। डांस मुझे बहुत अच्छा लग रहा लगा था। तो अ, मैं पाँच साल की थी तब बाला साहेब गोखले जी थे यहाँ भरतनाट्य मंदिर में, तो उनके पास मुझे सीखने भेज दिया। तो अ, छो, हम जब छोटे होते ना तब रियाज वगैरह सब क्या है ये, ऐसा ऐसा लगता है। और मुझे व, उनका भी बहुत गुस्सा आता था, ये ऐसा क्यों बोलता है, मुझे नहीं जाना क्लास वगैरह, मैं यहाँ खेल कूद वगैरह ऐसा ही करूंगी। लेकिन नहीं, मुझे ताल अ, बहुत लय ताल मात्रा ये सब अ, बचपन से ही अच्छा लग लगता है, और अभी अभी तो लगता ही है। तो अ, एक बार अ, Dattopant Agashebua करके है जो विनायक बुआ पटवर्धन जी के शिष्य है, वो हमारे घर आए थे ऐसे ही पिता पिताजी से मिलने के लिए। और मैंने एक बार कुछ गुनगुना लिया, हम्म ऐसा ऐसा कुछ गुनगुनाया, और उन उनका कान मेरी तरफ था। तो उन्होंने बोला कि ये गाना क्यों नहीं सीख रही है, इसको गाना सिखाओ। मैंने बोला हे देवा, अब मुझे गाना सीखना पड़ेगा। <laughs> क्यों क्यों सीखना पड़ेगा? तो, तो पिताजी ने बोला नहीं, आगाशे बुआ ने बोला है तो बोला है, उनकी नजरिया अलग रहती है, तो तुम जाकर उनका क्लास शुरू कर दो गाने के लिए। और उस टाइम में ऐसा होता था कि अ, वो बुलाते थे, मैं जाती थी, फिर से माँ से झगड़ा होता था, मैं मैं नहीं जाऊंगी, वो डांटते हैं, ये नहीं करती, वो नहीं करती, रियाज नहीं करती, मैं नहीं जाऊंगी। तो माँ ने बोला नहीं, तुम जाने वाली हो, और बाद में पिताजी से अ, बोलना पड़ेगा मुझे। तो मैं चली गई, आरा गप गपचुप से चली गई और सीखने लगी। और ऐसे मेरा अ, प्रो- वो गाने का ये शुरू हो गया। <clears throat>
और फिर ये कब तय हुआ और ये किसने तय किया कि नहीं अब बाकी सब दरवाजे बंद, अब ये हो गया जो भी करना है, अब गायन को ही गंभीरता से लेना है और गायन में ही अपना भविष्य तलाशना है और कोई विकल्प नहीं है। ये आपने तय किया, पिताजी ने तय किया, या कैसे तय हुआ ये?
नहीं, इस बारे में तो मैंने कहा अ, एक टाइम आया जब मुझे लगा कि नहीं, मुझे गाना ही करना चाहिए, डांस नहीं, और तबला भी नहीं। तबला भी मुझे ब- बजाना अच्छा लगता था, लेकिन नहीं, तबला नहीं, मैं गाना ही सीखूंगी, क्योंकि मुझे वो आ रहा है, मुझे पसंद आ रहा है। अरे ये राग तो इतने हैं, ये स्वर तो ऐसे है, वो पता था, लेकिन ऐसे है तो पिताजी के साथ थोड़ा थोड़ा गाकर, अरे ये आ रहा है ताल में भी, चलो सम पकड़ती हो अच्छी तरह से। तो उन्होंने ऐसा भी मुझे बोला कि बिल्कुल डांटा ही नहीं, तो वो वे भी बोले कि नहीं ये अच्छा हुआ है, तुम करो। और उससे मेरा कॉन्फिडेंस बढ़ गया। बाद में स्कूल में हर एक कंपटीशन में मैंने भाग लिया। वो क्लासिकल की थी, अभंग की थी, भजन की थी, संस्कृत गीत की थी, नाट्य संगीत की थी, फोक सॉन्ग था, ग्रुप सॉन्ग था, एक भी मैंने नहीं छोड़ा। और सब मेरे इतने ढेर सारे अभी है सर्टिफिकेट फर्स्ट रैंक के। <laughs>
वो तो खैर अ, आपके लिए मतलब वैसे तो कलाकार के लिए सबसे ज्यादा मुझे लगता है जो अ, सबसे बड़ी बात जो होती है वो उसके श्रोताओं का प्यार, उससे मिलने वाला सम्मान होता है। लेकिन ये इस तरह के जो ये स्कूलों में मिलने वाले, फिर यूनिवर्सिटी लेवल पर मिलने वाले, फिर सरकार से मिलने वाले ये जो पुरस्कार होते हैं, ये संभवतः शायद ये इंडिकेशन होते हैं कि सब कुछ सही दिशा में बढ़ रहा है। खैर
हम्म हम्म
rewa जी, हम इस इस सीरीज में जितने भी हमने इंटरव्यू किए हैं उसमें हमने हमेशा अपने मेहमान से ये गुजारिश की है कि वो अपने गुरुओं के बारे में भी हमको बताएं। वैसे तो जो भी आपके बारे में जानता है और जाकर इंटरनेट पे थोड़ी सी खोजबीन करेगा उसको पता चल जाएगा कि आपने किन किन गुरुओं से सीखा, लेकिन आप उन गुरुओं के परिचय की खिड़की आपके जरिए खुले, ये ये मौका हमको मिलता है।
हम्म। हाँ
तो मैं चाहूंगा कि सिलसिलेवार तरीके से अपने पहले गुरु से लेकर और आखिर तक आपने जिनसे तालीम ली है, जिन्होंने आपको गढ़ा है, उन गुरुओं को याद करते हैं।
हाँ बिल्कुल। तो अ, आगाशे बुआ जी के यहाँ मेरी तालीम शुरू हो गई और अ, अ, उनकी तबीयत तबीयत की वजह से उनको थोड़ी दिक्कत होने लगी, तो उन्होंने कहा शरद गोखले जी वो संगीत नाटक में काम करते थे तब, तर तो उनके पास तुम जाओ और सीखो। वो मेरा ही उनका उनके ही शागिर्द थे वो, और अ, मैं उनके पास चली गई। लेकिन ऐसा हुआ कि वो भी नाटक के दौरे में यहाँ अ, सब बिजी हो गए बहुत सारे। तब तक ये मेरा SNDT में आना, SNDT में मैंने बीए किया, एमए किया। उस टाइम क्या हुआ, वीणा जी के साथ पिताजी ने बहुत ढेर सारे कार्यक्रम बजाए, प्रोग्राम बजाए। तो हम लोग ऐसे ना सुनते सुनते इतना सीख जाते हैं कि उनका इतना प्रभाव पड़ जाता है कि वही मुझे हर तरफ वीणाते वीणाते यही देख अ, अ, मैं देखती रहती थी, उनका अपने आप ही सुन सुनने लगती थी। ऐसा कान में बजाता रह गा, उनका गाना आता रहता था कि वो ऐसे फ्रेज ले रही है, ऐसे फ्रेज ले। तो अम, ऐसे इनडायरेक्टली मैं उनके, वो मेरे मानस गुरु जैसी ही है। हाँ, तो अ, बाद में ये एमए करने के लिए मैं अ, मैं दिग्, डॉक्टर Digvijay Vaidya जी के पास चली गई। वो पिताजी ने ही बोला मुझे कि तुम उनके पास सीखो, और उन्होंने मुझे ऐसी इतनी सारी दृष्टि दी, अच्छी तरह से दृष्टि दी। उनके पास मैं, उनके अंडर में संगीताचार्य भी किया मैंने, पीएचडी की अखिल भारतीय गांधर्व महाविद्यालय की। और वहाँ उस इस ये पोर्शन मुझे बहुत अच्छा लगा क्योंकि इसमें बहुत अप्रचलित राग है, अनवट राग है। थोड़ा इधर से उधर हिलो तो राग का ये राग वो राग ऐसा बन जाता है। तो वैद्य सर जी ने इतना बढ़िया मुझे सिखाया है, अभी भी मैं सीख रही हूँ और उ, उसका उसकी पढ़ाई मेरी अभी भी शुरू है। उनका उनके उन्होंने जो मुझे एक दृष्टि दी, तालीम दी, बहुत बहुत बढ़िया दी, और वह वो मैं अभी भी कर रही हूँ। वो वो जो बताते हैं, अभी मैं उनके पास और चैतन्य कुंटे जी के पास अभी सीख रही हूँ। अभी वो कुंटे जी, कुंटे सर के उनके भी बंदिशें बहुत अच्छी है। उनके टप्पा टप्पे का जो अभ्यास है वो अम, बहुत ही बढ़िया है। और ये दोनों मुझे मेरे भाग्य से मेरे गुरु मिल गए हैं मुझे, और ऐसा मेरा अभी शुरू है प्रवास।
चैतन्य जी, आप हमारे इस इंटरव्यू सीरीज के मेहमान रहे हैं और आपको समय मिले तो आप उनका इंटरव्यू भी देखिएगा जरूर।
हाँ हाँ।
खैर, उस, उस कार्यक्रम की कभी ना कभी तो वो कार्यक्रम हुआ ही होगा जब आप गा रही होंगी और सामने सुनने वालों में पिताजी बैठे रहे होंगे।
न।
तो एक तो कई बार होता है ना कि पता चला याद करके बड़ी अच्छे से गए थे, लेकिन जब सामने देखा तो डर के मारे जो आ रहा था वो भी भूल गए।
हम्म।
तो ऐसा हुआ था या लगा कि नहीं यार यहाँ डरने की क्या बात है, यहाँ तो मेरे पिता बैठे हुए हैं और यहाँ मुझे बिल्कुल अपने आप को जितनी तैयारी है उसमें 101% करके आना है। क्या हुआ था उस कार्यक्रम में?
अ, एक कार्यक्रम हुआ था, अ, उससे पहले एक, एक बैकग्राउंड है कि आगाशे बुआ ने अ, मुझे बोला था एक दिन, एक दिन मेरी अ, आवाज में तान बहुत आती नहीं थी, बहुत जड़त्व था आवाज में। तो उन्होंने मुझे बोला तुम्हें तान तो नहीं आएगी, देखते कैसे आएगी, देख लो तुम और रियाज करो, लेकिन तुम्हें आएगी ही नहीं। लेकिन उस टाइम मैं बहुत रोने लगी कि मुझे तान नहीं आएगी तो अब क्या होगा, गया सब, तान नहीं तो कुछ नहीं, स्वर, स्वर ठीक है, ता, तान नहीं तो क्या करे। तो उस टाइम पिताजी ने मुझे बोला नहीं, इसे छोड़ना मत, इसे जिद से करना और दिखा देना उनको कि दिखा देना यानी अच्छी अ, तरह से वो बोले। तो एक बार टिळक स्मारक मंदिर में मुझे गाना था और उस टाइम श्री मैंने चूज किया, श्री राग। और उस टाइम आगाशे बुआ सामने थे, वैद्य सर भी सामने थे, अ, और उनको देखकर मुझे लगा कि अब मुझे, और एक बार ऐसे होता है ना कि एक बार आपके मन में बैठ जाए कि आपको तान नहीं आने वाली तो नहीं आने वाली, तो वो दिखे तो मुझे गई। अब तो मैं बोली कि मैं गई काम से, अब श्री के तान तो अच्छा बाय बाय कर दे। लेकिन उस टाइम पिताजी ने मुझे बहुत धीर दिया और बोला तुम अपने मन से गाओ, अपने मन से गाओ और तुम्हें तान आएगी, जरूर जरूर आएगी। और उस टाइम आगाशे बुआ गाना होने के बाद मेरे पास आए तो वो बोले अब मैं अपना सेंटेंस पीछे लेता हूँ, तुम्हें तान आई आई है, अब और भी ज्यादा रियाज करके और बढ़ा देना हूँ। <laughs> उस टाइम पिताजी सामने बैठे थे और उन्हें बहुत मुझे पुश किया, नहीं आने वाली है तुम्हें।
मैं जो भी सब्सक्राइबर्स और जो संगीत के जानकार हैं वो तो जो इंटरव्यू देख रहे हैं वो तो आसानी से समझ जाएंगे, लेकिन जिनको संगीत की एबीसीडी थोड़ी कम पता है, दिलचस्पी है उनकी, उनके लिए बता दूं कि किसी भी राग में जो सुर होते हैं तय रहता है कि इसके आरोह में ये सुर है, अवरोह में ये सुर है।
हम्म।
आ, उसमें आ, हर सुर की एक अपनी जो चलन है, उन्हीं सुरों के बीच से ताने बनती हैं। और शुरुआत में जब तालीम, मैं अगर गलत होऊंगा तो rewa जी आप मुझे ठीक करिएगा क्योंकि मैंने भी संगीत सीखा नहीं है।
हाँ हाँ।
और, और कोई भी राग में जितने सुर लगते हैं उन्हीं सुरों के आपस में एक दूसरे को जोड़कर ताने बनती हैं। शुरुआत में गुरुजी लोग तीन चार पांच सात ताने तो याद करा देते हैं कि ये तान है, इसको याद कर लो। लेकिन कलाकार जैसे जैसे अपने आप में मंझता जाता है, सीखता जाता है, फिर वो ताने स्वतः बनती हैं, अपने आप आती हैं। और फिर राग यमन में rewa जी की जो ताने होंगी वो राग यमन में दूसरे कलाकार की भी ताने हों, ये जरूरी नहीं है।
हम्म।
मैं सही कह रहा हूं?
हम्म। हाँ हाँ बिल्कुल।
चलिए, तो
बिल्कुल अपने आप आपका विचार रहता है ना अपने आप राग का भी।
बिल्कुल बिल्कुल, यानी मुझे ये पता है कि ये सुर मुझे लगाने हैं और ये सुर मेरे वर्जित हैं, इस राग में ये सुर नहीं लगने, तो तान में वो सुर नहीं लगेंगे।
हम्म।
ये है कुल तान की कहानी जो अभी rewa जी ने बताई, जिससे मुझे मुझे लगता है कि पांच नंबर दस में से मुझे भी मिल जाएंगे <laughs> अगर मैं संगीत संगीत पर संगीत पर कुछ बोलूं तो।
<laughs> हम्म। <laughs> नहीं, सही बात है।
खैर, उसके बाद का जो सफर है, मतलब संगीत सीख लेना, उसके बाद अच्छे गुरुओं का आशीर्वाद प्राप्त कर लेना, लेकिन ये ये जो बचपन का जो ये संस्कार दिया गया कि रियाज बहुत जरूरी है, परीक्षा है ठीक है, दस बजे से है कोई बात नहीं, सात से आठ रियाज करो फिर जाना, ये संस्कार तो अभी भी मिलता होगा घर में कि ये रियाज ही है जो आपको आपके पूरे जीवन भर काम आने वाला है और कुछ भी काम नहीं आएगा।
<clears throat> हम्म।
इस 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 चीज को घुट्टी की तरह पिलाया गया होगा आपको तो।
हाँ हाँ, वो तो है। और मेरा ऐसा हुआ, मेरी माँ ने बहुत मुझे अम, बहुत अम, अच्छी तरह से पुश किया कि अ, नहीं तुम कर सकती हो, पिताजी जो बोल रहे हैं वो नहीं। अभी एक दादर माटुंगा सर्कल में एक कंपटीशन होती अ, अ, थी वहाँ, और वहाँ दस राग अ, आप, अ, हमें देने थे, कोई भी दस राग, और प्रत, हर राग एक पंद्रह मिनट के गान पंद्रह मिनट के लिए गाना है। तो पिताजी ने बोला अभी तो तुम्हारी तैयारी नहीं है, क्या गा लोगी तुम, तुम्हारी तान वगैरह वगैरह। लेकिन माँ ने उस टाइम बोला नहीं, वो करेगी करेगी। वो वो दोनों इतने पॉजिटिव है ना मेरे लिए। अम, एक बहुत बहुत वेल विशर है मेरे लिए वो, बहुत ही। और उस टाइम माणिक ताई भिड़े जो अश्विनी ताई जी की माँ है, वो एग्जामिनर थी उस टाइम, और मुझे राग भूप उन्होंने बोला, और उस टाइम मेरा फर्स्ट रैंक आया राग भूप गा के। तो उन्होंने बोला कि तुम बहुत अच्छी तरह से अभ्यास कर रही हो, बहुत अच्छी तरह से। तभी मैंने पहला फोन पिताजी के पिताजी को किया, देखो मेरा फर्स्ट नंबर आ गया है। तो उन्होंने बोला अच्छा हुआ फर्स्ट आया है, तो अभी अगली बार भी फर्स्ट आना ही चाहिए, इसलिए रियाज बढ़ाओ। <laughs>
तो फिर आप तो नौ बार मेरे ख्याल से फर्स्ट आई।
हाँ, तो संगीताचार्य जो मुझे मिला पीएचडी, तो अ, पूरे भारत में मैं फर्स्ट आई और नौ पुरस्कार अ, उस टाइम मुझे मिले।
Vishnu Digambar award, Vinayak Buwa Patwardhan award, ऐसे नौ पुरस्कार है उस टाइम मुझे मिले।
अच्छा rewa, एक तो ये संस्कार जिसका जिक्र अभी हम इस बातचीत में लगातार कर रहे हैं, और उस पे से Gwalior Gharana की गायकी। अब शास्त्रीय संगीत की जो मेरी थोड़ी बहुत समझ है पढ़कर और यहाँ वहां सुनकर, क्योंकि मैं तो कोई सीखा हुआ व्यक्ति नहीं हूं, लेकिन मुझे ये जरूर पता है कि शास्त्रीय गायकी में भी जो सबसे धीर गंभीर प्रवृत्ति की गायकी मानी जाती है उसमें Gwalior Gharana काफी अग्रणी माना जाता है कि साहब Gwalior घराने का कलाकार है तो बहुत ही मतलब रागों की शुद्धता को लेकर तो इसने बहुत ही जबरदस्त काम किया होगा।
हम्म।
ये, ये Gwalior घराने की गायकी के बारे में जरा अपने जो हमारे सब्सक्राइबर्स इस इंटरव्यू को देख रहे हैं उनको बताइए कि कितना मुश्किल है या कितना अलग है ये बाकी घरानों की गायकी से।
अ, मैं पहले से Gwalior घराने में ही सीखी हूँ, तो मुझे Gwalior घराने के बारे में आगाशे बुआ ने थो, थोड़ा थोड़ा बताया था कि, और यशवंत बुआ जोशी जी भी आए थे घर में, तो वो बोले Gwalior घराने का गाना जिसे आया उसे सब घरानों का गाना आया, उनका ही सेंटेंस है। तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा था, वाह वाह वाह, मैं तो Gwalior घराने की हूँ। और Gwalior घराने में क्या होता है, वो पहले आप आप जब डीवी पलुस्कर जी का अ, कुछ सुनते हैं तो वो भी Gwalior घराने, तो, तो इन लोगों का Gwalior घराने में थे पहले दो मिनट में राग की पकड़ बताती है ये कौन सा राग है, वो पहला नंबर एक। नंबर दो, मुझे लगता है कि Gwalior घराने में तराना, चतरंग, अ, अष्टपदी, अ, रागमाला, टप्पा, ये सब गाया जाता है, सब गाया जाता है। और मालिनी ताई ने वो बहुत प्रसिद्ध किया है सब। ये सब इतनी इतनी बहुत सारी परंपराएं रही है। और मुझे बहुत अच्छा लगता है एक बात की विनायक बुआ पटवर्धन जी ने जो पुस्तकें लिखी हैं, किताबें लिखी हैं राग विज्ञान करके, उसके सात भाग है, आठ भाग है। तो प्रत्येक राग के बारे में पहले इतना अच्छी तरह से इजीएस्ट वे में उन्होंने लिखा है, सब ऐसे समझ में आ जाता है कि क्या अ, होगा इस राग में, ऐसे नहीं करना चाहिए, ऐसे करना चाहिए, ये फ्रेज आती होगी, ये आती है, इस घराने में ये होता है, उस घर, ऐसे थोड़ा थोड़ा इतना अ, बहुत सारा नहीं लिखा लेकिन थोड़े में लिख लिया है। और अ, वो मुझे बहुत अच्छा लगता है। कुछ रेफरेंस के लिए कुछ हमें डाउट नहीं रहता, ऐसा मुझे लगता है।
नी नी र सा रे म म प म प नि ध सा नी म प म प रे म रे ग रे नी रे ग रे नी नी द सा।
अच्छा, कोई एक कार्यक्रम ऐसा भी जरूर हुआ होगा जब जिस दिन पिताजी ने कहा होगा कि अब आज के बाद, मतलब मैं ये टोकना तो खैर नहीं कहना चाहिए क्योंकि पिता हैं तो वो टोकेंगे तो वही कि रियाज करते रहो, ये करो वो करो, लेकिन कोई एक ऐसा प्रोग्राम हुआ होगा जिसमें आपको दिल खोलकर तारीफ मिली होगी, उस दिन कुछ उसमें इफ या बट, बट नहीं लगा रहा होगा कि थोड़ा सा ये कम रह गया या थोड़ा सा वो ज्यादा रह गया। वो कार्यक्रम किस, किस उम्र में आकर आपको करने का मौका मिला जिसका फीडबैक बहुत पॉजिटिव मिला हो पिताजी से?
अ, एक आठ साल पहले मेरा गाना हंसध्वनि करके एक संस्था है, इस पूना में, पूना में भी ही है, और वो हंसध्वनि अ, संस्था में सिर्फ क्लासिकल गाना पड़ता है, कुछ अभंग नहीं, भजन नहीं, कुछ नहीं, सिर्फ क्लासिकल यानी क्लासिकल। भैरवी भी बंदिश चाहिए, तराना चाहिए, टप्पा चाहिए, लेकिन क्लासिकल और कुछ नहीं। वहाँ उस टाइम सुबह का प्रोग्राम था और मैंने बहादुरी तोड़ी गाया, बहादुरी तोड़ी गाया, बाद में अ, और अ, विभास वगैरह ऐसे गाया। उस टाइम जाने के अ, घर में आ गई वापस, मुझे अच्छा लगा, लेकिन अ, थोड़ी बहुत ये रहती थी कि आप पिताजी का फोन आन, आने वाला है और वो क्रिटिसाइज करने वाले हैं कि ये तुम्हारा ये नहीं हुआ, वो नहीं हुआ। लेकिन उस टाइम वो बोले, आज तो तुम बहुत अच्छी गाई, क्या गाई तुम बहादुरी तोड़ी। हो, मुझे तो एक <laughs> इतने मैं खुश हो गई। वो दिन आज भी मुझे याद है और मैं प्रार्थना करती हूँ कि हर प्रोग्राम में वो मुझे ऐसा ही कह दे। <laughs>
rewa जी की इस बातचीत में यहाँ पर एक ब्रेक लेते हैं। इस हिस्से में हमने उनके बचपन की बात की, उन्होंने बताया कि किस तरह पिताजी ने संगीत के रियाज को लेकर हमेशा बहुत प्राथमिकता दी। ये सब बातचीत हमने अभी की। अगले हिस्से में एक दिलचस्प बात करेंगे क्योंकि rewa जी का जो एकेडमिक कंट्रीब्यूशन है म्यूजिक की फील्ड में, उसके अलावा उन्होंने कुछ नए रागों का सृजन भी किया है। वो राग क्यों बहुत अहम है और उसके पीछे की कहानी क्या है, ये बातचीत इस इंटरव्यू के दूसरे हिस्से में कल रात ठीक दस बजे जरूर जुड़िएगा।